हलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे अव्यूद एकडमी चैनल में हम अपने वीडियो में work from home और part time jobs के बारे में बताते हैं इस वीडियो में भी हम आपसे बात करेंगे कि copy paste android mobile पे कैसे करें दोस्तों हमारे बहुत सारे व्यूवर ने हमें लिखकर भेजा है कि वो ये जानना चाहते हैं कि android mobile पे copy paste कैसे किया जाता है क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास आजकल smartphone है और वो उसी से काम करना चाहते हैं बहुत सारे हमारे जो viewer हैं उनके पास अभी अत्रिक्त पैसे नहीं है कि वो copy paste का काम जो है वो अपने laptop या computer खरीद के करें दूसरी बात ये है कि mobile phone उनके हाथ में हरसे में रहता है और वो comfortable भी है कि उसको लेकर वो कहीं भी घर में या बाहर में या पार्क में कहीं सकते हैं मेट्रो में चलते वक्त भी उस पे काम कर सकते हैं और अपने लिए एक सकते हैं दोस्तों साथ ही जो copy paste का काम है उसके लिए बहुत high qualification की जरूरत नहीं होती इसलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग कर सकते हैं एक metric pass या आठवी नौई पास आदमी भी copy paste का काम अच्छी तरह कर सकता है और अपने लिए एक अच्छी income कर सकता है इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमने ये वीडियो जह है वो copy paste इसको तो आप बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के अंतक ताकि आप असानी से समझ सके कि Android phone पे copy paste कैसे किया जा सकते हमने इस वीडियो के description box में जो हमारे part time और work from home jobs के registration और job portals के बारे में जो वीडियो बने हैं उनका link दे रखा है आप click करके उन्हें जरूर देखे तो चलिए हम copy paste कैसे करते हैं Android mobile पे इस पे अब बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Android phone में copy कैसे किया जाए तो इसका जो सबसे पहला step ओन है वह है कि सबसे पहले आप उस text को यानि कि उस लिखी वी चीजको open करें जिसे आप copy करना चाहते हैं, यानि कि आप जिस matter को copy करना चाहते हैं, उस text को आप open करें, step tube में, अब उस text को 3 से 4 सेकंड के लिए touch करें, रखें, touch किये रखें, ताकि जब आप उसे छोड़ें, तो ये text जो है, उस पर आपको 2 point दिखने लगे, step 3 में आपको क्या करना है, कि अब आप इन 2 point को adjust करके, आप आसानी से text को select कर सकते हैं, यानि कि आप एक point को धीरे धीरे आगे बढ़ाएं, तो text जो है, वो copy होता चला जाएगा, और आप जितना text copy करना चाहते हैं, उतने को आप select कर लेगे, इसको कहेंगे कि आपने text select कर लिए, तो text को select करने के बाद, उपर जो menu दिखाई देगा, उसमें copy पर आप click करें, click करत से ही आपकी ये text copy हो जाएगा, तो चलिए अब देखते हैं, कि इसी text को हम paste कैसे करें, तो जो step 1 है, किसी भी input field को open करें, जहां पी ये text जो है paste करना है, अब उस input field पर 3-4 second touch करके रखें, ताकि touch छोडने के बाद, वहां paste का button आजाएगा, जो तीसरा step है, अब उपर paste को button पर click करें, paste की button पर click करते ही, आपको text paste हो जाएगा, तो दोस्तों, इस तरह आसान धन से, आप अपने mobile phone पे copy और paste का काम कर सकते हैं, और जो आप job portal पे, जो काम आते हैं, जो part time jobs हैं, उनके लिए bid कर सकते हैं, ये काम उठा सकते हैं, और अपने लिए एक अच्छी income कर सकते हैं, तो दोस्तों, हमें उमीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा, कि copy paste android mobile पे आप कैसे करें, और आप हमारे जो job portal पे registration के तरीके हमने जो बताएं हैं, जो step by step करके हमने अपने अलग-अलग वीडियों बताएं हैं, उनका link आप click कर लें, आप जो हैं, उस portals पे जाकर अपने आपको register करें इन copy paste के job को pick करें, अपने लिए काम करें और अच्छी income करें, दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो please इसे like करें और share करें, ताकि और लोगों को भी love हो सके, साथी आप comment करना ना भूले, आपके जो सवाल हैं, वो भी आप comment box में लिख कर भेजें, आप आपके सवाल और आपके comments हमें अच्छे वीडियो बनाने में मदद करती है, आपके काम लाइक वीडियो बनाने में मदद करती है, दूसरा चीज़ कि हम आपके सवाल का जो जबाब है, वो अपने research team की मदद से बिलकुल authentic और आसान डंगों में, सरल भाशा में आप तक subscribe करें और bell icon दबाना ना भूले